Hello friends, welcome to teaching DUNIA। आज हम education related important full form के बारे में जानेंगे जो टीचिंग एप्टीट्यूड में आता है। जितना भी आप एग्जाम देते हैं, बीईडी है या सीटी या जो भी टीचिंग रिलेटेड एग्जाम देते हैं, उसमें आ, ये सब क्वेश्चन आएगा। देखो, पहला है एनसीईआरटी। एनसीईआरटी का फुल फॉर्म क्या है? National council of educational research and training, इसका फुल फॉर्म है। ये फॉर्मेशन हुआ था 1961 में। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। Then next है एससीईआरटी। एससीईआरटी का फुल फॉर्म है state council of educational research and training, जो स्टेट लेवल में काम करता है एससीईआरटी। और नेशनल लेवल में स्टार्ट कम एनसीईआरटी नेशनल लेवल में काम करता है और एससीईआरटी स्टेट लेवल में है। Then next है रामसा। रामसा का फुल फॉर्म क्या है? राष्ट्रीय माध्यमिक शिक्षा अभियान, जिसका फॉर्मेशन हुआ था 2009 में। नेक्स्ट है एनपीई। एनपीई का फुल फॉर्म क्या है? नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन, जो एनपीई 1968 में हुआ, 1986 में भी एनपीई दिया था, देन 1992 में, देन 2009 में मध्य एनपीई दिया है। Then next है एसएसए। एसएसए का फुल फॉर्म क्या है? सर्व शिक्षा अभियान, जिसका स्टार्ट हुआ था 2001 में। Then next है आईसीटी। आईसीटी का फुल फॉर्म क्या है? Information and communication technology. Then next है सीसीई का फुल फॉर्म क्या है? Continuous and comprehensive evaluation. Then next है एनसीएफ। एनसीएफ का फुल फॉर्म क्या है? नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, जिसका 2005 में दिया है, 2005 में एनसीएफ दिया है। Then next है एनयूईपीए, न्यूपा। न्यूपा न्यूपा का फुल फॉर्म क्या है? National university of educational planning and administration. Then next है डाइट। डाइट का फुल फॉर्म क्या है? District institute of educational training. Then next है एमएचआरडी। एमएचआरडी का फुल फॉर्म क्या है? Ministry of human resource development, जिसका फॉर्मेशन हुआ था, एस्टेब्लिश हुआ था 1985 में। Then next है एमडीएम। एमडीएम का फुल फॉर्म क्या है? मिड डे मील। जो मिड डे मील स्कीम है ये 1995 में स्टार्ट हुआ था। Then next है यूईई। यूईई का फुल फॉर्म क्या है? यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन, जो सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स बच्चे के लिए फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन मिलेगा।
Then next है M L L, M L L का फुल फॉर्म क्या है? Minimum level of learning. Then next है E F A, E F A का फुल फॉर्म क्या है? Education for all. Then next है R C F C act जो होता है, R C F C act जो है ये right of children to free and compulsory education 2009 में दिया है। आर सी एफ सी जो आर टी ई है, राइट टू एजुकेशन जो है ये दिया है 2009 में, जो सब लड़के को सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स में फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दिया जाएगा। Then next है I D E A, I D E A का फुल फॉर्म क्या है? Individuals with disable disability education act. Then next है M T A, M T का फुल फॉर्म है mother teacher association. Then next है P T A, P T A का फुल फॉर्म क्या है? Parents teacher association, parents teacher association. Then next है P T M, P T M का फुल फॉर्म है parent teacher association meeting, sorry parent teacher meeting. Then next है E G S, E G S का फुल फॉर्म है education guarantee scheme. Then next है N I O S, N I O S का फुल फॉर्म क्या है? National institute of open schooling, जो एस्टेब्लिश हुआ था 1989 में। Then next है S O S, S O S का फुल फॉर्म है स्टेट ओपन स्कूल्स, जो स्टेट लेवल में है S O S. Then next है C A B E, C A B E का फुल फॉर्म क्या है? Central advisory board of education. Then next है D P E P, D P E P का फुल फॉर्म क्या है? डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम, जो जिसका एस्टेब्लिश हुआ था 1994 में। इसका ऑब्जेक्टिव है कि जो सब स्टूडेंट के लिए बुक प्रोवाइड करना, उसके लिए ड्रेस देना, ये सब काम करता है D P E P. Then next है B E C, B E C का फुल फॉर्म क्या है? Village education committee. Then next है S M C, S M C का फुल फॉर्म है school management committee. Then next S M D C, S M D C का है school management and development council. Then E C C E का फुल फॉर्म है early childhood care and education. Then next है पी ओ ए, पी ओ का फुल फॉर्म है प्रोग्राम ऑफ एक्शन, जो दिया था प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 में प्रोग्राम ऑफ एक्शन दिया है जो एन पी के बारे में। Then next है N I E, N I E का फुल फॉर्म क्या है? National institute of education. Then next है U G C, U G C का फुल फॉर्म है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन, जिसका एस्टेब्लिश हुआ था 1953 में UGC. Then next NCT, NCT का फुल फॉर्म क्या है? National council for teacher education, जिसका एस्टेब्लिश हुआ था 1995 में NCTE, national council for teacher education, जो भी टीचर ट्रेनिंग के लिए प्रोवाइड करता है। तो next A I C T C, A I C T E का फुल फॉर्म क्या है? All India Council for Technical Education, जिसका एस्टेब्लिश हुआ था 1945 में। फ्रेंड्स, आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, फ्रेंड्स, फ्रेंड्स को शेयर कर देना एंड सब्सक्राइब कर देना मेरा चैनल Teaching DUNIA यूट्यूब चैनल को। देन नेक्स्ट है सी बी एस ई का फुल फॉर्म क्या है? Central board of secondary education, जिसका फॉर्मेशन हुआ था 1962 में। Then R T, R T का फुल फॉर्म है राइट टू एजुकेशन, जो सिक्स टू फोर्टीन ईयर्स बच्चों के लिए फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन मिलेगा। और कौन सा आर्टिकल में हमको मिलता है ये, ये बच्चों के लिए 21 ए आर्टिकल, जो कॉन्स्टिट्यूशन का 21 ए आर्टिकल में ये राइट टू एजुकेशन के बारे में लिखा है। देन नेक्स्ट है के वी एस, के वी एस का फुल फॉर्म क्या है? केंद्रीय विद्यालय संगठन। नेक्स्ट है S E N, S E N का फुल फॉर्म है special educational needs. Then next है N T A, N T A का फुल फॉर्म है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जो नेट एग्जाम देते हैं उसको कंडक्ट करता है national testing agency. National eligibility test के लिए जो लेक्चर के लिए एग्जाम देते हैं वो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी कंडक्ट करता है। देन नेक्स्ट है सी जी पी ए का फुल फॉर्म क्या है? Cumulative grade point average. Then next है C W S N, C W S N का फुल फॉर्म क्या है? चिल्ड्रन विथ स्पेशल नीड्स, जो हैंडीकेप चिल्ड्रन है उसको बोलते हैं सी डब्ल्यू एस एन, जो स्पेशली एबल्ड चिल्ड्रन है, children with special needs. Then next है टी एल एम, टी एल एम का फुल फॉर्म क्या है? Teaching learning materials. Then next है T L E, T L E का फुल फॉर्म क्या है? Teaching learning equipments. Then next है यू ई सी, यू ई सी का फुल फॉर्म क्या है? University education commission. Then next S E C, S E C का फुल फॉर्म क्या है? Secondary education commission. Then next है नाक, एन ए ए सी, नाक का फुल फॉर्म क्या है? जो national assessment and accreditation council, इसका फुल फॉर्म है national assessment and accreditation council. जो भी कॉलेज है उसको देखने के लिए आते हैं नाक कमेटी और उसको ग्रेड भी मिलता है। कॉलेज को कौन सा ग्रेड मिलेगा ये नाक कमेटी ही डिसाइड करेगा। देन नेक्स्ट है यूनेस्को, यूनेस्को का फुल फॉर्म क्या है? United Nation, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation. The next है यूनिसेफ, यूनिसेफ का फुल फॉर्म क्या है? United Nation Children's Emergency Fund. Then next है के जी बी पी, के जी बी पी का फुल फॉर्म क्या है? कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, जिसका एस्टेब्लिश हुआ था 2004 में। जो भी एस सी एस टी जो बैकवर्ड क्लासेस है उस लड़की को लड़की को जो रूरल एरिया लड़की के लिए ये स्कूल खुला है, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय 2004 में। तो नेक्स्ट है एफ ए। एफ ए का फुल फॉर्म क्या है? फॉर्मेटिव असेसमेंट। जो भी क्लासरूम में जो असेसमेंट करते हैं टीचर उसको बोलते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट। क्लासरूम इंस्ट्रक्शन में जो इवैल्यूएट करते हैं इसको बोलते हैं फॉर्मेटिव असेसमेंट। तो नेक्स्ट है सोमेटिव असेसमेंट, जो एनुअली लास्ट जो ईयर का लास्ट में एग्जाम होता है उसको बोलते हैं सोमेटिव असेसमेंट। जो फाइनल एग्जाम एनुअल एग्जाम को बोलते हैं सोमेटिव असेसमेंट। देन नेक्स्ट है S B A. S B A का फुल फॉर्म क्या है? School based assessment. School based assessment S B A का फुल फॉर्म है। देन नेक्स्ट है C T E. C T E का फुल फॉर्म क्या है? College of teacher education, C T E, जो टीचर ट्रेनिंग के लिए इंस्टीट्यूट है। देन नेक्स्ट है I A S C. I A S C का फुल फॉर्म क्या है? Institute of advance study in education, ये भी है एक टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है। I A S C, institution of advance study in education. The next है पी पी पी। पी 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 का फुल फॉर्म क्या है? Public private partnership. Then next है I C D S. I C D S का फुल फॉर्म क्या है? Integrated child development service scheme. Then next है सार्क। सार्क का फुल फॉर्म क्या है? South Asian association for regional cooperation. South Asian association for regional cooperation. Then next है डब्ल्यू एच ओ। डब्ल्यू एच ओ का फुल फॉर्म क्या है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसका फॉर्मेशन हुआ था 1948 में, जिसका हेडक्वार्टर है जेनीवा में, जिसका हेडक्वार्टर है जेनीवा, डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है जेनीवा में। तो नेक्स्ट है वाईफाई। वाईफाई का फुल फॉर्म क्या है? Wireless fidelity. देन नेक्स्ट है U D H R. U D H R का फुल फॉर्म क्या है? Universal universal declaration of human rights, U D H R का फुल फॉर्म है। ये टोटल जो भी इम्पोर्टेंट फुल फॉर्म है एजुकेशन रिलेटेड, ये सभी एग्जाम के लिए आपके लिए हेल्पफुल होगा। ये B E D exam जो रीजनल इंस्टीट्यूट ऑफ एजुकेशन में B E D exam देते हो इसके लिए भी अच्छा होगा। जो भी OTET या CTET या OSSTET और भी जितना टेट एग्जाम देते हो इसके लिए आपके लिए ये वीडियो हेल्प करेगा। फिर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना और Teaching DUNIA यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends, have a nice day.